Hi students, class fifth से ट्वेल्थ तक के सभी स्टूडेंट्स के लिए हम एक स्कॉलरशिप एग्जाम कंडक्ट करवा रहे हैं जिसका नाम है CP SET, career point scholarship and admission test. इस एग्जाम के थ्रू 20,000 से ज्यादा स्टूडेंट्स को आने वाले सेशन में करियर पॉइंट की तरफ से 90% तक की स्कॉलरशिप दी जानी है। यह स्कॉलरशिप करियर पॉइंट के सभी online courses, e learning courses, distance learning courses, offline courses में एडमिशन के साथ दी जाएगी। अपने घर पर रहते हुए NEET, JEE, NTSE, board exams, school exams के ऑनलाइन तैयारी करने के लिए आप 90% तक की स्कॉलरशिप पा सकते हैं। करियर पॉइंट के ऑल इंडिया किसी भी सेंटर पर ऑफलाइन पढ़ने के लिए भी सीपी सेट से आप 90% तक की स्कॉलरशिप पा सकते हैं। सीपी सेट में सभी पार्टिसिपेंट्स को उनकी ऑल इंडिया रैंक के बेसिस पर स्कॉलरशिप दी जानी है और साथ ही medals, certificates and test analysis report भी आपको मिलेगी। इसके लिए आप eCareerPoint learning app download कीजिए और टेस्ट के लिए 25 रुपीज में रजिस्ट्रेशन कीजिए। ये टेस्ट ऑनलाइन इसी ऐप पर कंडक्ट किया जाएगा। डाउनलोड लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। क्लास फिफ्थ से ट्वेल्थ के सभी स्टूडेंट्स के लिए यह एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। Grab this opportunity and realise your dreams. Wish you all the best.
Hello and good evening everyone. Myself Rohit Kumar welcomes you all on eCareerPoint NEET channel. तो NEET channel, eCareerPoint NEET channel पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो और नोटिफिकेशन बेल को हिट कर दो ताकि आपको चैनल पर जो भी सेशंस हैं उनकी आपको पहले से नोटिफिकेशन मिल सके। eCareerPoint NEET channel आपके लिए बहुत सारी चीजें प्लान कर रहा है ताकि आपकी नीट की प्रिपरेशन बहुत शानदार तरीके से हो जाए। कोटा कोचिंग सिस्टम आपके बिल्कुल घर पर है ना, तो डिजिटल मीडियम से आप ऑनलाइन हमसे जुड़ रहे हो तो जुड़ने के लिए आपके पास होना चाहिए ई करियर पॉइंट लर्निंग ऐप, जिसे आप गूगल के प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। लर्निंग ऐप पे आपको मिलता है, हम जो कुछ भी आपको यूट्यूब पे पढ़ाते हैं उसके फ्री स्टफ्स में पीडीएफ मिलते हैं आपको, आपको डेली प्रैक्टिस शीट्स मिल जाते हैं, आपको मिलता है वहां पर टेस्ट सीरीज, तो और इसके अलावा आपको बहुत सारा कुछ यहाँ पर जो कोर्सेज हम लॉन्च करते हैं वो कोर्सेज के डिटेल मिल जाते हैं, तो आप उन कोर्सेज को वहां पर अवेल कर सकते हैं। And you can also follow us on eCareerPoint learning app. तो लर्निंग ऐप पर आप सभी वहां पे फॉलो कर सकते हैं। ओके, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये ऐप आपके पास होना ही चाहिए और आपके लिए बहुत सारे अच्छे कोर्सेज लॉन्च हो चुके हैं, जिनमें से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कोर्स है जो कि लॉन्च हो चुका है, है ना। ये आप जो बच्चे 2023 की प्रिपरेशन कर रहे हैं, नीट या जेई की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनके लिए बहुत ही शानदार सा एक कोर्स है। 2 ईयर लॉन्ग प्रोग्राम है और इस लॉन्ग प्रोग्राम में बिल्कुल जैसे करियर पॉइंट ऑफलाइन क्लासेस में अपने सिस्टम्स को चलाते थे, यानी कि जिस तरीके से रिजल्ट ओरिएंटेड क्लासेस चलता था, सेम चीज अब ऑनलाइन है और वो आपको बिल्कुल मिल रहा है घर पर ही, है ना। तो ऑनलाइन आप मीडियम से जुड़ते हो तो आपको यहाँ पर 2023 की प्रिपरेशन मिल रही है। तो जो बच्चे भी टेंथ में हैं उनकी बोर्ड्स तक आपको मिल रहा है टेंथ बोर्ड सीबीएसई की फ्री लेक्चर्स, फ्री प्रिपरेशन, और उसके बाद आपकी इलेवेंथ की क्लास स्टार्ट हो जाएगी जिसमें आपको live interactive classes, daily practice sheets, आपको टेस्ट सीरीज मिल रहा है, एक्सरसाइज शीट्स मिलते हैं, आपके डाउट के लिए जूम सेशंस मिल रहे हैं, and then you have the online test series with feedback system. Feedback system बहुत जरूरी होता है आपके टेस्ट सीरीज के लिए, क्योंकि आप कहाँ पे वीक हो गए, कहाँ पे आपने चीजें प्रॉपर प्लान की थी वो सब कुछ मिलता है। आप में से बहुत सारे बच्चे जो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं वो अभी हमारे कोर्सेज में ऑनलाइन टेस्ट सीरीज को ज्वाइन जरूर करें, है ना, क्योंकि टेस्ट सीरीज आपको देते हैं all India ranking, mock test होता है आपकी प्रैक्टिस के लिए, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। मोटिवेशनल सेमिनार्स हैं आप लोगों के लिए इस कोर्स के अंदर, मोटिवेशनल सेमिनार्स भी हैं। और अगर कोर्सेज में जैसे होता क्या है कि हम कभी भी आ, कुछ कारण की वजह से कोई लेक्चर मिस कर जाएं तो उनके लिए आपके लिए है रिकॉर्डेड लेक्चर्स, या फिर आप लेक्चर को अगर दोबारा समझना चाहते हो तो आप उसके लिए रिकॉर्डेड लेक्चर्स को देख सकते हो। इतना सब कुछ, इतना सारा पैकेज आपको जस्ट रुपीज थर्टी थाउजेंड में मिल रहा है। तो ये टू ईयर लॉन्ग प्रोग्राम का फीस है thirty thousand and still you can get ten percent extra discount. और टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट लगा करने के लिए आपको यूज करना है coupon code that is R K ten, है ना। तो eCareerPoint लर्निंग ऐप पर टेस्ट सीरीज परचेज आप कर सकते हो, आप इस पर कोर्सेज परचेज कर सकते हो, एवरीथिंग यू कैन परचेज. बहुत कुछ आपके अकॉर्डिंग, आपके डिमांड के अकॉर्डिंग आप जैसा चाहते हो वैसे कोर्सेज वहां पे प्लान रखे हुए हैं। माइक्रो कोर्सेज हैं आपके लिए, ईयर लॉन्ग प्रोग्राम्स हैं आपके लिए, कॉम्पैक्ट प्रोग्राम्स हैं, तो बहुत सारी चीजें आपको वहां पे मिल जाती है। तो लर्निंग ऐप पे जरूर जाओ। चलिए तो करेंगे अब सेशन को शुरू। तो बिल्कुल यहाँ पे सभी बच्चे जो हैं उन सभी को अब very good evening, very good evening to all of you. Vaishali Menti code नहीं है क्योंकि आज मेंटी नहीं है, मेंटी होगा कल। ये क्विज है जहां पे आप ओपनली आंसर करोगे चैट बॉक्स के अंदर, तो चैट बॉक्स में करना है ताकि हम रिवीजन कर सके, है ना। और आप सबके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन शेयर कर दूं, कल आपका है मेंटी, यस कल आपका है मेंटी, ओके। तो कल आपका है मेंटी, और मेंटी भी तीन चैप्टर्स का, हमने तीन चैप्टर कंप्लीट करा इस वीक के अंदर। हमने मॉर्फोलॉजी कंप्लीट कर लिया, हमने एनाटॉमी कंप्लीट कर लिया और हमने animal kingdom कंप्लीट कर लिया। देखो एक वीक में आपके तीन चैप्टर्स कंप्लीट हो गए और तीन बहुत ही ऐसे चैप्टर्स जिसको आप हमेशा ओवरलुक कर लेते हो, और ये तीन चैप्टर्स इस वीक में आपके कंप्लीट हो गए। तो अगर आप रैंक एक्सेलरेटर बैच में लगातार बने रहते हो तो एग्जाम तक आपके सारे जो चैप्टर्स हैं उनकी दो से तीन बार रिवीजन आराम से हो जाएगी, डोंट वरी फॉर दैट, है ना। तो आपकी मेंटी है, कल आपकी मेंटी है और कल मेंटी में आपकी ये तीन चैप्टर्स आ रहे हैं, तो मेंटी में पार्टिसिपेट जरूर करना क्योंकि ये तीन चैप्टर जो आपने पूरे वीक में मेहनत किया है उसका रिवीजन है, फाइनल रिवीजन है। यस, सारांश लोकोमोशन वाले मेंटी का वॉल ऑफ फेम बिल्कुल बन जाएगा, जल्द बन जाएगा। आप लोगों ने अगर जो टॉप थ्री रहे थे लास्ट पे ये मेंटी में, है ना, तो वो आप अपना पिक, अपना नाम और सिटी का नाम भेज दो, वो बन जाएगा, है ना। तो बाकी बच्चों ने अगर अभी लेट होंगे इसलिए नहीं बन रहा होगा, तो जल्दी से अपना नाम, अपना पिक और अपने सिटी का नाम भेज दो, आपका वॉल ऑफ फेम कल तक तैयार हो जाएगा। चलिए वेरी गुड, ओके। तो बाकी सभी बच्चे, yes Govind, Shravan, Samarth, okay, Muskan, Jebin, good good evening to all of you, good evening Prerna, नमस्ते, good evening, okay, Vaishali is there. तो चलिए सभी को अब वेरी गुड इवनिंग, सभी को very good evening. Now we have to start our session और यहाँ पे हम शुरू करेंगे अपने फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। आप सभी को पता है आज हमारी टॉपिक है animal kingdom और animal kingdom का पार्ट टू है जिसमें मैंने आपको कहा था कॉर्डेट से क्वेश्चन होंगे।
यानी कल तो हमने नॉन कॉर्डेट्स पे क्वेश्चन प्रैक्टिस करा था और आज हम करने वाले हैं कॉर्डेट्स पे question practice. So are you all ready for it? क्या आप सभी रेडी हो? पढ़ के आओ कॉर्डेट्स वाला टॉपिक। कॉर्डेट्स का टॉपिक मैंने आपको कहा था कि आप पढ़ के आना। animal kingdom को इसलिए मैंने स्प्लिट कर दिया था दो पार्ट्स में, क्योंकि चैप्टर बड़ा है और बहुत सारी क्वेश्चन है, बहुत कुछ याद रखना पड़ता है। चैप्टर को स्प्लिट कर दिया है, तो I hope आप सभी ने प्रिपरेशन किया होगा। तो जल्दी से बता दो प्रिपरेशन है कॉर्डेट्स की, तो करेंगे इसकी question practice. Are we all ready for that? चलिए वेरी गुड। Uh, कल के मेंटी में सारांश आई विल ट्राई कि आपके कल के मेंटी में राउंड अबाउट थर्टी क्वेश्चंस तक uh, मैं ले पाऊं, है ना। uh, तो अगर थर्टी क्वेश्चंस रह सकते हैं कल के मेंटी में, डिपेंड करेगा टाइम की अवेलेबिलिटी पे, लेकिन कोशिश करूंगा थर्टी क्वेश्चंस के लिए। ओके चलिए, तो बिल्कुल रेडी हो जाओ, क्योंकि तीन चैप्टर्स है, तो कोशिश करूंगा कि थर्टी क्वेश्चंस आपके लिए वहां पर इंट्रोड्यूस करूं और मेंटी में थर्टी क्वेश्चंस होंगे। लेकिन आपको करना ये होगा कि शेयर करना होगा सेशन को, है ना, अपने फ्रेंड्स को सेशन को शेयर करना होगा। यानी मेंटी में लगभग पार्टिसिपेंट्स कल का टारगेट हमें लेके चलना है कि कल का टारगेट हंड्रेड, हंड्रेड प्लस होना चाहिए। ओके चलिए लेट्स स्टार्ट दिस। हाँ बिल्कुल सारांश, ये तो नहीं कह सकता हूँ टेन क्वेश्चन ईच चैप्टर से, लेकिन इतना है कि थर्टी क्वेश्चन करने की कोशिश करूंगा, किसी चैप्टर से ज्यादा या कम भी हो सकता है। Okay let's start this. So first question coming on your screen, get ready for it. Okay चलिए, Himanshi Bhaskar good evening, good evening Anjali. तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, बहुत ही सिंपल है ना। इस चैप्टर में मैंने पहले भी आपको कहा है क्वेश्चन ज्यादा डिफिकल्ट आते नहीं है, अगर आपने ढंग से पढ़ाई करी है तो बहुत इजीली आप सॉल्व कर सकते हो। चलो सॉल्व करो इस क्वेश्चन को। Retrogressive metamorphosis is found in, retrogressive metamorphosis किसमें मिलेगा? ओके सारांश का आंसर आ चुका है B option. Yes Harinam Sonkar hello, okay solve this. Vaishali बता दिया आपको, मेंटी नहीं है ये, है ना, तो आप बस यहां पर जो चैट बॉक्स है उसके अंदर ही आंसर कर दो अपना। Okay B option, Jevin is saying C option, Sheetal is saying B option, Mansi is saying B option, Govind B option, okay B option, Future is saying B option, uh, future lieutenant, very good, brilliant. Uh, Ejaz is saying B option, Himanshi B option, क्या बात है। चलिए बहुत सही। रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस होता क्या है? बिल्कुल सारांश करेक्ट हो, जहां पे लार्वा जो है वो एडल्ट से ज्यादा एडवांस होता है। नॉर्मली अगर हम देखें तो होता क्या है कि लार्वा क्या होना चाहिए कि वो सिंपल होना चाहिए, क्योंकि कॉम्प्लेक्सिटी हम आगे बढ़ेंगे तब आना चाहिए। लेकिन अगर मान लो ऐसा हो रहा हो कि जो लार्वल स्टेज है वो ज्यादा कॉम्प्लेक्स है as compare to the adult condition, है ना, यानी कि लार्वा में कॉम्प्लेक्स कंडीशन है, वहां पे एडवांस फीचर्स हैं और आगे चल करके प्रिमिटिव फीचर्स आ जाए, सिंपल फीचर्स आ जाए, तो ऐसा जो मेटामॉर्फोसिस होता है उसी को हम कहते हैं रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस, जो हमें कहां देखने को मिलता है? यूरोकॉर्डेट्स में देखने को मिलता है। तो B option is correct answer, very good, B option is correct, क्योंकि यूरोकॉर्डेट्स में होता क्या है, यूरोकॉर्डेट्स में जो नोटोकॉर्ड होता है वो उनके लार्वल स्टेज में तो होता है, लेकिन जब वो एडल्ट स्टेज में जाते हैं तो वहां पर वो जो नोटोकॉर्ड है वो बिल्कुल ही वहां पे खत्म होने लगती है, वहां पर वो डिसअपियर होता है। तो यहाँ पर हमें ये बात पता चल जाता है कि वहां पर जो मेटामॉर्फोसिस हुआ वहां एडवांस फीचर कहाँ पे था, लार्वल स्टेज में था, आगे चल करके वो नहीं है, तो इसे हम कह रहे हैं रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। यस, सारांश ने एग्जांपल्स भी दिया, Ascidia, Salpa, Dolium and Herdmania. Very good, बहुत बढ़िया। This is the way you can revise, यही तो है तरीका रिवाइज करने का। यूरोकॉर्डेट्स के एग्जांपल्स भी याद हो गए तो वो भी करना है, है ना। ओके यस सारांश, वेरी गुड, सिर्फ लार्वा के टेल में है। Okay thank you. Yes Sumit sir भी हमारे साथ जुड़ गए हैं, है ना, फिजिक्स के लिए, तो yes sir thank you for that. बिल्कुल, तो बहुत ही मजेदार है, मतलब आपके लिए ये क्वेश्चन जो है वो बिल्कुल ईजिली आप सॉल्व कर सकते हो बिना किसी प्रॉब्लम के। तो आपको ये क्वेश्चन अगर अब आ जाए एग्जाम में तो सॉल्व हो जाना चाहिए। याद रखना रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस यूरोकॉर्डेट्स में होता है, भूलना ही नहीं है, है ना। चलिए moving to the next question, next question पे चलते हैं। Next question on your screen, which one of the following is a chordate but not a vertebrate? इनमें से कौन सा कॉर्डेट तो है लेकिन वर्टिब्रेट नहीं है? चलिए सॉल्व दिस क्वेश्चन। इनमें से कौन सा कॉर्डेट तो है पर वर्टिब्रेट नहीं है? ओके, सारांश का आंसर आ चुका है C option, very good Saransh, C option check करेंगे सही है गलत है। गोविंद का कहना है बी ऑप्शन, समर्थ का कहना है C option. Okay very good. Which one of the following is chordate but not a vertebrate? Okay, Mansi का भी कहना है सी ऑप्शन, क्या बात है। एजाज का कहना है C option, Sheetal C option, Jevin is saying A option, Himanshi C option. चलो ये क्वेश्चन जो है वो थोड़ा सा बस आपको आ, मतलब आ, ये ट्विस्ट दे रहा है लेकिन ट्विस्ट है नहीं, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। इसने क्या कहा, which one of the following is a chordate, यानी इनमें से आपको कॉर्डेट तो है वो पर वो वर्टिब्रेट नहीं है। तो आपको पता है कॉर्डेट्स के अंदर आता है वर्टिब्रेट्स, है ना, कॉर्डेट्स के अंदर आते हैं वर्टिब्रेट्स। तो अब अगर हम बात करें तो हमें पता है कि अगर मैं बात करूं यहाँ पे स्कॉलिडियन की, हम सैलामेंडर की बात करें, स्नेक की बात करें, तो ये सारे जो हैं आपको याद है ना स्कॉलिडियन किसको कहते हैं, जल्दी से बता दो मुझे चैट बॉक्स में, स्कॉलिडियन किसको कहते हैं? हाँ बट इजी था बिल्कुल सारांश, करेक्ट क्वेश्चन अच्छा है पर इजी है बिल्कुल, और ऐसे ही क्वेश्चन आपको एग्जाम में भी आते हैं। तो आंसर तो मैं बता रहा हूं, लेकिन आप बताओ मुझे स्कॉलिडियन किसको कहते हो आप? स्कॉलिडियन टेल मी फास्ट। एक फिश है, है ना, इसका नाम क्या होता है कॉमनली, क्या इसको बोलते हैं स्कॉलिडियन को? रिवाइज कर लेंगे सारे एग्जांपल्स यहीं पर रिवाइज कर लेंगे हम लोग। तो स्कॉलिडियन को हम क्या कहते हैं, डॉग फिश भी कहते हैं, है ना। तो स्कॉलिडियन यहाँ पर डॉग फिश और ये वर्टिब्रेट्स में आ जाएगा। सैलामेंडर की बात करें तो आप सभी को पता है सैलामेंडर किसमें आता है, सैलामेंडर किसमें आता है, tell me in the chat box, जल्दी जल्दी आंसर करते रहो। सैलामेंडर किसमें आएगा? एक क्वेश्चन है पर देखो कितने सारी चीज रिवाइज होंगे, मजा आएगा आपको कि हाँ एक क्वेश्चन से भी हम कॉन्सेप्ट रिवाइज कर सकते हैं। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया।
ओके, मानसी का कहना है रेप्टाइल, सारांश का कहना है reptile, very good. Salamander reptiles में, वेरी गुड। स्नेक भी किसमें आता है? रेप्टाइल्स में। और हमें पता है कि जो फिशेज होते हैं, एम्फीबियंस होते हैं, रेप्टाइल्स होते हैं, ये सारे, है ना, तो एम्फीबिया भी आ रहा है बिल्कुल। तो चलिए इसको देखेंगे, समझ, समझने की कोशिश कर, करो। इसमें हमें पता ये चल गया यहां से कि ये भी क्या है, वर्टिब्रेट्स है, ये भी वर्टिब्रेट्स है और ये भी वर्टिब्रेट्स है। तो यहां पर ये सारे वर्टिब्रेट्स है, यानी कॉर्डेट्स तो एम्फिऑक्सस भी है, पर एम्फिऑक्सस वर्टिब्रेट नहीं होता है। तो ये क्या होता है? ये होता है सिफेलोकॉर्डेट्स। ये क्या होता है? एम्फिऑक्सस is cephalochordates. Okay, तो ये सिफेलोकॉर्डेट्स में आता है, ये वर्टिब्रेट्स में नहीं आता है। तो बाकी सारे ऑप्शंस आपके क्या होंगे? वो होंगे आपके कॉर्डेट्स वाले। तो आपको यहां से कॉर्डेट्स और वर्टिब्रेट्स के लिए तीन ऑप्शंस मिले थे और एक नहीं था, और आपको खोजना भी था जो नहीं है, है ना, तो नहीं है amphioxus, so that's why amphioxus is correct. तो एक क्वेश्चन, लेकिन एग्जांपल्स चार, और चारों एग्जांपल्स को हमने थोड़ा सा रिवाइज भी करा। तो that is the point which I am telling you कि इस तरीके से हम रिवीजन कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन आप सभी के लिए, which of the following character is shared by all chordates at some stage of life? कौन सा कैरेक्टर सारे कॉर्डेट्स के थ्रू जो है वो शेयर होता है? ओके, हाँ बिल्कुल, चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करो, नया क्वेश्चन आ चुका है, बिल्कुल चलिए सॉल्व करते हैं। अच्छा, अभी तक आप लोग सभी एम्फीबिया और रेप्टाइल में चल रहे हो, है ना? ओके, सैलमेंडर के लिए चल रहे हैं, बिल्कुल amphibia is the correct answer, very good, बहुत बढ़िया। तो आप लोग रिवाइज भी करते चलो, सारे ऑप्शंस को रिवाइज करते चलेंगे। ओके चलिए, Saransh is saying D option, Danish is saying fourth option, okay, Praveen is saying D option, समय ये yes, Rafiq is saying D option, Govind is saying D option, Aditi D option, very good, D option, सभी डी ऑप्शन कह रहे हो, है ना? Himanshi, Mansi, then Jebin, everyone is saying D option this time. Aman भी कह रहा है डी ऑप्शन, नारंगी भी डी ऑप्शन कह रहा है, Danish D option, very good. Let's check this. बिल्कुल कॉर्डेट्स के अंदर कौन से कैरेक्टर, देखो नोटोकॉर्ड होता ही है, कोई दिक्कत नहीं। डोर्सल, डोर्सल मतलब पीछे के साइड, ट्यूब्यूलर नर्व कॉर्ड, बिल्कुल कॉर्डेट्स का फीचर है, है ना, डोर्सल ट्यूब्यूलर नर्व कॉर्ड, तो ये कॉर्डेट्स का फीचर है। फेरेंगियल गिल स्लिट्स, ये भी फीचर है। इसने पूछा था कौन से कैरेक्टर शेयर्ड होते हैं सारे कॉर्डेट्स से किसी ना किसी स्टेज ऑफ लाइफ में, तो यहां पर तो ऑल दी अबव ही जाएगा। ये ना बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं इसको मार्क इसलिए कर रहा हूं क्योंकि जिन लोगों ने पीवाईक्यूज बनाया होगा, जिन्होंने पीवाईक्यूज बनाया होगा वो मेरे इस बात से कोरिलेट करेंगे कि यस सर ये ना बड़ा मतलब ऐसा क्वेश्चन बिल्कुल एसिटीज नहीं, पर इसी टाइप का क्वेश्चन की कॉर्डेट्स के कौन से कॉमन कैरेक्टर्स हैं, ज्यादातर कॉर्डेट्स में कौन से फीचर्स मिलेंगे, ये बहुत बार देखने को मिलता है। यानी एग्जामिनर यहां से क्वेश्चन को उठाता है, तो आपके लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गया कि हमें ये बात ध्यान रखना होगा। चलिए बहुत शानदार, सभी ने बिल्कुल इसको सही कर दिया था, प्लस फोर आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको सॉल्व करते हैं।
ये भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है क्योंकि एग्जामिनर के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं सोचने की कोशिश कर रहा हूं, है ना। इसके डायग्राम पे भी क्वेश्चन आया, बिल्कुल सारांश करेक्ट। तो मतलब उस आर्टिकल से क्वेश्चन तो आता ही आता है, इसलिए मैं इस आर्टिकल्स को, आर्टिकल को पे थोड़ा ज्यादा जोर दे रहा हूं क्योंकि उम्मीद है इन पे क्वेश्चन आ सकता है। तो देखो ये भी क्वेश्चन है, basically all chordates are metamerically segmented animal, this statement is. ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं आपके NEET के अंदर, तो एग्जामिनर के दिमाग से खेलना है हमें। ओके, सारांश का कहना है C option, option very good. सारांश का कहना है C option, very good. Mansi C option, Aditi Singh C option, Rafiq का कहना है सी ऑप्शन, बहुत बढ़िया, है ना। तो हमें तो बस यही काम करना है, हमें एग्जामिनर के दिमाग से खेलना है, इसलिए मैं भी कोशिश यही कर रहा हूं उन आर्टिकल से क्वेश्चन पिक करने की कोशिश कर रहा हूं जहां से चांसेस हैं कि क्वेश्चन आ सके, है ना। C option, C option, very good. Govind Singh D option, okay. बाकी सभी सी कह रहे हो, समझने की कोशिश करते हैं सही है गलत है। Nazreen good evening, good evening. चलिए सी ऑप्शन है ना, सभी सी ऑप्शन कह रहे हो। चेक दिस कि आ, सही है गलत है। इसने कहा basically all chordates are metamerically segmented, okay, यानी रिपीटेशन होगी। एनिमल्स, दिस स्टेटमेंट इज, अगर इस स्टेटमेंट को देखो ये कंप्लीटली फॉल्स तो नहीं हो सकता क्योंकि कॉर्डेट्स के अंदर मेटामेरिक सेगमेंटेशन तो होता है, ये बात तो बिल्कुल है। Applicable to some chordates only, अब ये स्टेटमेंट है और ये थर्ड स्टेटमेंट क्या कहता है, applicable to all chordates because at some stage of their development they show some sort of serial repetition. बिल्कुल सही बात है। कॉर्डेट्स के अंदर, कॉर्डेट्स के अंदर ये जो मेटामेरिक सेगमेंटेशन है ये एक फीचर है, कॉमन फीचर है जो सारे कॉर्डेट्स में होता है। हाँ, सभी में एक इक्वल पैटर्न ऑफ लाइफ में नहीं होता, लेकिन किसी ना किसी फेज ऑफ लाइफ में जरूर होता है। दैट्स वाई जो करेक्ट आंसर जाएगा वो क्या जाएगा, that is the metameric segmentation जो होता है वो एप्लीकेबल होता है सारे कॉर्डेट्स के लिए, और third option will be the correct answer, है ना। अगर मैं पूछूं आपसे कि हम मैमल्स भी तो कॉर्डेट्स हैं, क्या हमारे अंदर मेटामेरिक सेगमेंटेशन है, तो बिल्कुल आपका आंसर होगा कि यस सर हमारे अंदर भी है, और मुझे यहां पर आंसर भी दिख रहा है। यस, सारांश का कहना है वर्टिब्रेट का रिपीटेशन होता है, वेरी गुड, करेक्ट। हमारा जो वर्टिब्रल कॉलम है वहां पे हम क्या देख रहे हैं, वर्टिब्रेट्स का रेपिटेशन हम देख रहे हैं, तो that is the correct thing, वहां से हमें ये चीज ध्यान रखना है। ओके सर, बायो रिवाइज करने के लिए सबसे पहले एनसीईआरटी पढ़े या क्लास नोट्स पे ध्यान दे। अदिति देखो, सबसे आपको क्लास नोट्स तो पढ़ना था, जिस समय आपकी क्लास चल रही थी उस समय पढ़ना ही है क्लास नोट्स को, और उसके बाद आपको एनसीईआरटी भी पढ़ना है। यानी कि जब भी आप रिवीजन आप, कर, आप करो तो आपके एनसीईआरटी के अंदर क्लास नोट्स आ जाना चाहिए, यानी कि आपके एनसीईआरटी में ही क्लास नोट्स अब मेंशन होना चाहिए, ताकि जब भी एनसीईआरटी उठाओ तो क्लास नोट्स भी उसके साथ आप पढ़ रहे हो, है ना। तो बिल्कुल ये काम करेंगे और हो जाएगा सारा काम। चलिए वेरी गुड सारांश, बहुत बढ़िया। C seven T twelve L five S five fuse and C four fuse, बिल्कुल ये क्वेश्चन हमने करा भी था, और वर्टिब्रेट्स यहाँ पर हम देख भी सकते हैं किस तरीके से रिपीट भी हो रहा है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। यस नाजरीन, मैंने आपके कमेंट को पढ़ा था ह्यूमन फिजियो पे, बहुत जल्दी मेंटी ला रहा हूं। अभी तो फिलहाल मैं कल आपके लिए मेंटी जो ला रहा हूं वो तीन चैप्टर्स पे, जिन तीन चैप्टर्स को हमने कंप्लीट करा है, और फिर आपके लिए ह्यूमन फिजियो पर भी एक कंप्लीट मेंटी बहुत जल्द प्लान कर रहा हूं। आपके इस चैनल पर बहुत कुछ अमेजिंग स्टार्ट होने वाला है, आपको आपके लिए बिल्कुल टेंशन ही खत्म होने वाला है। ओके चलिए Tanish, okay thank you for that. चलिए तो बिल्कुल एक एक करके सब कुछ करेंगे कंप्लीट, है ना। अब एक अगस्त को पेपर है, सब कुछ मैं आपके लिए प्लान कर रहा हूं, आपको सिर्फ eCareerPoint NEET चैनल पर बने रहना है। मैं आपके लिए सारा कुछ प्लान कर रहा हूं कि आपके पेपर से पहले पहले आपके 360 आउट ऑफ 360 का जो ड्रीम है वो फुलफिल हो जाए, और उसके लिए जितनी भी प्रैक्टिस करानी है वो सारी प्रैक्टिस हो जाएगी। डोंट वरी फॉर दैट, है ना, क्योंकि आप देख लो rak accelerator batch के अंदर आपके लगभग सारे चैप्टर्स को मैंने कवर कर लिया है। मैं फिर भी उसमें क्या है बहुत सारे क्वेश्चंस और भी ला रहा हूं, तो जो क्वेश्चन की प्रैक्टिस होनी चाहिए वो आपकी हो भी रही है, और जो आपका चैप्टर का रिवीजन है वो भी चल रहा है। इस पूरे एक वीक में तीन चैप्टर कंप्लीट कर लिया आपने, ओके, तो ये आपको ध्यान रखना है। और मैं आपका मेंटी भी प्लान जब करता हूं तो उसमें क्या करता हूं, पहले आपको जब क्वेश्चन प्रैक्टिस कराता हूं आपकी एक्यूरेसी अच्छी हो जाती है और मेंटी के थ्रू स्पीड अच्छी हो जाती है, तो आपके लिए फुल ऑन रिवीजन हो जाता है। और बाकी आप पढ़ रहे हो, और उससे भी इंपॉर्टेंट आप जो पढ़ रहे हो उसके लिए भी एक हमने कोर्स लॉन्च कर दिया। अब, अब आपके लिए एक और कोर्स लॉन्च किया है, 90 डेज का कोर्स, यानी कि एक कॉम्पैक्ट कोर्स है जिसके अंदर फिजिक्स भी, केमिस्ट्री भी और बायो भी, है ना। तो आपके लिए एक बहुत ही शानदार कोर्स, एक कॉम्पैक्ट कोर्स हमने लॉन्च किया है NEET 2021, यानी कि एक अगस्त को आपका पेपर है और हम इस कोर्स को कंप्लीट करेंगे विद इन 90 डेज। एक अप्रैल से इस कोर्स को हम स्टार्ट भी कर रहे हैं, ओके, तो ये आपको ध्यान रखना है, ये स्टार्ट कब से हो रहा है, ये हो रहा है फर्स्ट ऑफ द अप्रैल से। तो जल्द से जल्द इसके अंदर इनरोल हो जाना। eCareerPoint लर्निंग ऐप पे जाकर के आप इस कोर्स में इनरोल हो सकते हैं। इसमें आपको क्या मिलने वाला है, लाइव लेक्चर्स मिलने वाला है 90 डेज में, फिजिक्स भी, केमिस्ट्री भी और बायो भी, तीनों ही चैप्टर्स, तीनों ही सब्जेक्ट्स आपके कंप्लीट कराए जाएंगे। क्लास नोट्स मिलेगा, एक्सरसाइज शीट्स मिलेगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करवाए जाएंगे, है ना, ताकि आपको ये पता चल सके, अप्रोच समझ में आ सके क्वेश्चन सॉल्व कैसे होते हैं। और इसके अलावा आपको यहाँ पर लाइव डिस्कशन भी मिलेगा, डाउट रिमूवल्स भी, क्लासेस भी मिलेंगे। तो सब बहुत कुछ मिलने वाला है। और इस कोर्स को आप ज्वाइन कर सकते हो at a fees of just sixteen thousand, okay. और इसके लिए आप कूपन कोड भी यूज कर सकते हो, that is the R K ten. तो आप इस कूपन कोड को यूज करके टेन परसेंट डिस्काउंट भी ले सकते हैं। और ये कोर्स आपको कॉम्पैक्ट कोर्स, बहुत ही शानदार कोर्स है, नाइंटी डेज का कोर्स है, आपके लिए बहुत ही प्रिपरेशन में हेल्प करने वाला। रैंक मतलब अब सिलेक्शन तो आपकी कंफर्म है, रैंक अगर आपको प्रोड्यूस करना है यानी अपना रैंक अच्छा कर लेना है तो इस कोर्स में आ जाओ, ताकि आपकी एनसीईआरटी भी रिवाइज हो जाए, आपके टेस्ट सीरीज वगैरह भी प्लान हो सके। बहुत अच्छे से आप इन चीजों को कंप्लीट कर सकते हैं। चलिए let's solve this. Yes, mock test में 309 आया। ओके, क्या बात है Tanish, very good, congratulation to you. तो करते रहो कोशिश, मेहनत करते रहेंगे, अच्छा स्कोर आता रहेगा। एक नया क्वेश्चन आ चुका है स्क्रीन पे, सॉल्व करेंगे इसे। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं यार animal kingdom में, डरने वाली बात ही नहीं है। animal kingdom में कुछ भी डरने की बात नहीं है। animal kingdom में बहुत सिंपल क्वेश्चन आएगा। यस uh, नमस्ते IT, this video is not for, बिल्कुल uh, बिल्कुल इलेवेंथ के लिए भी है, क्योंकि ये चैप्टर इलेवेंथ में है, तो इलेवेंथ बायो अगर आपका है तो बिल्कुल आपके लिए।
हाँ यस नाजरीन, बिल्कुल मैं आपको पहचान रहा हूँ, आप बिल्कुल फेज फोर में आते हो, क्लास करते हो, है ना, और बिल्कुल आप क्लासेस करते रहो, बहुत कुछ आप चीजें सीखते चले जाओगे, आपको बहुत कुछ यहाँ पे बेनिफिट मिलता चला जाएगा। चलिए सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। Elasmobranch is a group which includes, है ना, ओके आंसर आने भी लगे। श्रवण का कहना है B option, Govind B option, Jevin B option, Anushray second option, Narangi second option, Sheetal is saying B option, Subodh is saying B option, क्या बात है, Aditi Verma B option, okay सभी बी कह रहे हो, सभी बी कह रहे हैं। तो देखते बिल्कुल इलास्मोब्रैंक याद हो गया हमें एग्जाम्पल, ये तो किसका एग्जाम्पल हो जाएगा, कार्टिलेजिनस फिशेस का एग्जाम्पल हो जाएगा। कर दिया हमने सही। तो देखो ऐसे क्वेश्चन आएंगे आपके animal kingdom में, इसलिए मैं कह रहा हूं डरना मत। प्लांट किंगडम भी एक ऐसा चैप्टर है जो कि बहुत बोरिंग सा आपको लगता है, क्योंकि लंबा सा चैप्टर है, बहुत कुछ आपको याद करना पड़ता है, बट इन सारे चैप्टर्स में ना क्वेश्चन सिंपल आते हैं। तो अगर हमने ये समझ लिया कहां से एग्जामिनर क्वेश्चन को पिक कर सकता है, हमने वहां फोकस अगर कर लिया तो वहां से हमें चीजें समझ में आ जाएंगी। That's why I am telling you कि जब हम किसी चीज को पढ़ते हैं ना, तो अब रिवीजन के टाइम में पूरा चैप्टर इंपॉर्टेंट नहीं है, ध्यान से सुनना मेरी बात को। रिवीजन के टाइम में जब आप रिवीजन कर रहे हो, जब आपको पढ़ना था तब तो आपने पढ़ लिया, अब रिवीजन के टाइम में पूरा चैप्टर कभी इंपॉर्टेंट नहीं होता, उस चैप्टर के कुछ आर्टिकल्स होते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अब उन आर्टिकल्स पे आपको फोकस करना होता है जहां से एग्जामिनर क्वेश्चन पिक कर सकता है। इसको कहते हैं एलिमिनेशन टेक्निक, है ना। हम पूरे सिलेबस को नहीं पढ़ रहे हैं, बल्कि सिलेबस में हम उन चीजों को छांट रहे हैं जो कि अब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है। नॉलेज के लिए तो हमने सब पढ़ा था, लेकिन अब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमें क्या नहीं पढ़ना है वो हम वहां से एक्सक्लूड कर रहे हैं, और कहां से एग्जामिनर सोच सकता है क्वेश्चन उठाने का वो हम गेम प्लान तैयार कर रहे हैं, तो वो आपको यहां से ध्यान रखना है। चलिए वेरी गुड, ओके। तो cartilaginous fish is the correct answer. कोई बात नहीं नाजरीन, चैप्टर अगर बहुत वीक है तो कोशिश करेंगे क्वेश्चन सॉल्व करने का और उससे आपका चैप्टर स्ट्रांग होगा। Next question on your screen, amphibians have, amphibians have, ये तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, तो टेंथ क्लास के बच्चे भी कर ले, है ना। ये तो क्वेश्चन अगर मान लो NEET में आ गया तो तुम्हारे मुंह से यही बात, दिमाग में यही बात आएगी, सर ऐसा क्वेश्चन आया था, ऐसा लल्लू सा क्वेश्चन आया था कि देखते ही हमने उसको टिक कर दिया था। एम्फीबियंस हैव, एम्फीबियंस में क्या होता है? Yes Saransh A option, Sheetal is saying A option, yes three chambered, Mansi A option, Subodh is saying A option, Aditi A option, okay very good, A option, सभी कह रहे हो यस ए ऑप्शन, ओके। तो बिल्कुल एम्फीबियंस में तो डबल सर्कुलेशन जो होता है वो इनकम्प्लीट ही होता है। क्यों? क्योंकि थ्री चैम्बर्स होते हैं, थ्री चैम्बर्स होने की वजह से वहां पे ब्लड की मिक्सिंग हो ही जाती है। तो आ, हम वहां पे देख रहे हैं सर्कुलेशन कैसा है, इनकम्प्लीट है। तो डबल सर्कुलेशन तो है लेकिन इनकम्प्लीट डबल सर्कुलेशन देखने को मिलता है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, करेक्ट, ओके। सारा ये ये मेरे टेंथ के आंसर है, बिल्कुल टेंथ लेवल का क्वेश्चन भी है और ऐसे क्वेश्चन भी आ सकते हैं NEET के अंदर। मतलब NEET में किसी भी लेवल का क्वेश्चन आ सकता है, बहुत सारे बच्चे इसको भी गलत कर देते हैं, इसलिए ये क्वेश्चन आ सकता है। Okay next question, Hyla is commonly called, एक ये वाला भी सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब मैं क्वेश्चन का प्रोफाइल समझा रहा हूं। आप जब भी एनसीईआरटी में एग्जांपल पढ़ना तो आप ब्रैकेट्स के अंदर कॉमन नाम भी दिया हुआ है, साइंटिफिक नाम भी दिया हुआ है, तो ऐसे क्वेश्चंस के प्रोफाइल भी पूछे जाते हैं, तो ऐसे क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करने हैं, ठीक है, तो इनको भी ध्यान रखेंगे। चलिए Saransh B option, Riya is saying B option, very good, Mansi B option, क्या बात है, सभी बी कह रहे हो। Govind B, Aditi second B option, okay, Sama B option, Anushrey B option, very good B option, है ना, बी ऑप्शन, बी ऑप्शन, हाँ बिल्कुल नाजरीन, कंप्लीट डबल सर्कुलेशन तब होता है जब फोर चैम्बर होता है। ओके, तो बिल्कुल सभी का बी ऑप्शन है और बी ऑप्शन सही भी है क्योंकि हाइला होता है ट्री फ्रॉग, हाइला क्या कहलाता है, ट्री फ्रॉग कहलाता है। तो एनसीईआरटी के अंदर भी है और ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, इनको प्रैक्टिस करना जरूरी है। चलिए एक थोड़ा सा क्वेश्चन है जिसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करना एंड आई होप कि ये आपको पूछा जा भी सकता है, है ना। ऐसे क्वेश्चन क्या होता है, जनरल नॉलेज क्वेश्चन होते हैं। एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन जो मैं कहता रहता हूं ना कि कभी-कभी एनसीईआरटी से थोड़ा बाहर वो जाकर के पूछने की कोशिश करता है तो वो यहां से आता है। यस, हाँ बिल्कुल सारांश, कॉमन नेम पे क्वेश्चन आते हैं सर, मैच या विच वन, बिल्कुल करेक्ट सारांश, बिल्कुल सही हो, है ना। तो इसी को तो एनालाइज करना सिखा रहा हूं कि एग्जामिनर क्या सोच के क्वेश्चन पोस्ट कर सकता है, वो सीखना है। एक ये भी क्वेश्चन मैं क्यों लेकर के आया हूं, क्योंकि एग्जामिनर कभी-कभी क्या करता है कि जो मैं कहता रहता हूं ना कि 88 क्वेश्चंस तो आपके एनसीईआरटी से होंगे डायरेक्टली एंड डायरेक्टली, लेकिन एक दो क्वेश्चन बाहर का होगा, वो जनरल नॉलेज वाले क्वेश्चन यहां से आते हैं, ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं। तो कुछ जनरल नॉलेज की बातें हमें ध्यान रखना पड़ता है, उन, तो उन बातों को जरूर ध्यान रखना। चलिए इसके अंदर बच्चे आप सभी बहुत सारे बोल रहे हो second option, second option, Jebin Singh A option, Anushrey ने कहा है फर्स्ट ऑप्शन, ओके नारंगी सेकंड ऑप्शन। तो चलिए देखो सेकंड ऑप्शन आप इसलिए बोल रहे हो क्योंकि सीडीआरआई लखनऊ आपको ये नाम एनसीईआरटी में देखने को मिला था जब आपने पढ़ा था रिप्रोडक्टिव हेल्थ चैप्टर, है ना। वहां पे आप पढ़ते हो कि जो पिल्स होते हैं उसमें सहेली जो पिल है वो कहाँ बना था, सीडीआरआई लखनऊ में बना था। तो ये नाम देखते ही ऐसा लगता है कि यही होगा आंसर, ठीक है, ऑप्शन में भी दे रखा है तो आप उसको देखते हो और आपको लगता है कि होगा यही आंसर, लेकिन आप गलत हो क्योंकि सीडीआरआई लखनऊ तो रिप्रोडक्टिव हेल्थ वाले चैप्टर में यूज हुआ था, तो ये आंसर यहाँ नहीं है, है ना। कहाँ पे बनता है एंटीवेनम्स, यानी कि एंटीवेनम जो स्नेक बाइट के लिए बनता है वो बनता है हैफकिंस रिसर्च इंस्टीट्यूट जो बॉम्बे में लोकेटेड है। तो बॉम्बे के अंदर हैफकिंस रिसर्च इंस्टीट्यूट है जहां पे आपको एंटीवेनम्स मिलते हैं जो स्नेक के लिए बनाया जाता है। ओके चलिए, तो बात समझ में आ गई आप सबको कि इस क्वेश्चन के अंदर क्या आ, मतलब ये जो क्वेश्चन है ये थोड़ा सा ये एनसीईआरटी में डिस्कस नहीं है, लेकिन ये आ सकता है। क्यों? क्योंकि एंटीवेनम्स के बारे में एनसीईआरटी क्या जिक्र कर रही है और ये आपके लिए जनरल नॉलेज बन सकता है, क्योंकि आपको डॉक्टर बनना है तो आपको पता होना चाहिए कहां पर क्या बनता है। यस, तो ये ध्यान रखेंगे। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया। यस राहुल बिल्कुल, जो ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल है Saheli, that is being prepared in the CDRI Lucknow, वो बनता है सीडीआरआई लखनऊ में। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो correct answer was A option. तो ये क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट था, आपने प्रैक्टिस कर लिया इस क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
Most of the poisonous snakes have, कैसे पहचानोगे आप पॉइजनस स्नेक को? इंफॉर्मेटिव क्वेश्चन, बिल्कुल प्रेरणा है ना, तो इसको मार्क कर लेना, ये जो क्वेश्चन था उसको मार्क जरूर कर लेना ताकि आपसे ये क्वेश्चन अगर आ जाए तो फिर छूटना नहीं चाहिए। Most of the poisonous snakes have, poisonous snake में क्या होता है, कैसे पहचानते हो आप पॉइजनस स्नेक को? नाजरीन का कहना है A option, okay, she is saying laterally compressed tail, okay let's see that सही क्या होगा। शीतल का भी कहना है ए ऑप्शन, गोविंद का भी कहना है A option, Preeti is also saying A option, A option, सभी कह रहे हो ए ऑप्शन। तो चेक करना अपने आंसर को सही है तो बिल्कुल correct. Most of the poisonous snakes have, okay A option, A option, सभी ए ऑप्शन चल रहे हैं। चलिए वेरी गुड, सभी ए ऑप्शन। तो क्या ए ऑप्शन सही है? सही हो क्या आप ए ऑप्शन के साथ? Laterally compressed tail, narrow belly scales, small uniform belly scales या वाइड ट्रांसवर्स स्केल्स। देखो जो पॉइजनस स्नेक्स होते हैं, है ना, उनमें क्या होता है कि उनका जो स्केल होता है वो एक सिंगल लाइन होता है जो कि क्या, जो उनके बेली पार्ट की तरफ होता है, बेली पार्ट से टेल पार्ट तक होता है, यानी कि एनल पार्ट से टेल पार्ट तक का होता है। और ये एक बहुत ही, समझना इस बात को, बेली में ट्रांसवर्स में होता है। जो नॉन पॉइजनस होते हैं उनमें दो स्केल्स मौजूद होते हैं। तो जो ज्यादातर जो पॉइजनस स्नेक होते हैं, सारे पॉइजनस के स्नेक की बात नहीं है, ज्यादातर जो पॉइजनस स्नेक होते हैं उनको पहचानने का तरीका होता है wide transverse scale as broad as belly. Okay, तो जो इनका ट्रांसवर्स स्केल होता है वो क्या होता है, बहुत ही ज्यादा ब्रॉड होता है। तो यहां पर आपको ध्यान से देखना होगा, ओके, यहाँ पे इस बात को समझना होगा कि अगर मुझे किसी स्नेक को पॉइजनस पहचानना है तो पॉइजनस स्नेक की पहचान के लिए उसमें क्या देखना पड़ता है कि उसके बेली के साइड पर एक वाइड ट्रांसवर्स स्केल मौजूद होगा। क्या ये बात समझ में आ रहा है आप सभी को? सो जो डी ऑप्शन यहां पर है वो आपका करेक्ट ऑप्शन जाएगा कि पॉइजनस स्नेक के लिए आपको डी ऑप्शन वहां पर करेक्ट जाएगा, इस बात को समझना है ना। तो पॉइजनस स्नेक को पहचानने का ये एक तरीका हो सकता है। अब अगेन ये जो क्वेश्चन है, ओके, तो ये जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को भी अगर मैं देखूं तो डायरेक्ट एनसीईआरटी में नहीं है लेकिन इनडायरेक्टली एनसीईआरटी में है, तो ऐसा क्वेश्चन आने का चांसेस कम है, पर हमें इंफॉर्मेशन तो रखना चाहिए ना, तो हमें ये इंफॉर्मेशन आपको ध्यान रखना है। हाँ, ए नाजरीन हो सकता है, बट ए जो है जब आपके पास एक बहुत ही करेक्ट ऑप्शन मौजूद है तो मैं बार-बार बोलता हूं आपको सिलेक्ट किसको करना चाहिए जो सबसे अप्रोप्रिएट हो, क्योंकि यहाँ पे बोथ का या फिर ऑप्शन नहीं था, तो आपको ये ध्यान रखना है। ओके, तो ये पॉइंट जरूर क्लियर रखें। क्लियर है सभी को? ओके, तो दैट इज द अप्रोच. यही तो मैं अप्रोच सिखा रहा हूं आपको कि करेक्ट ऑप्शन हम नहीं सिलेक्ट करते, हम तो सिलेक्ट करते हैं जो चार ऑप्शन में से बेस्ट सूटेड आंसर होगा उसे हम सिलेक्ट करते हैं। तो बिल्कुल इस बात को ध्यान रखेंगे। Okay, moving to the next question.
Next question, correct statement पता करना है आपको, तो करेक्ट स्टेटमेंट सर्च करो। ये तो सिंपल क्वेश्चन है, ये तो बिल्कुल ही सिंपल क्वेश्चन है, बहुत इजीली कर लोगे आप सभी, मुझे पूरा उम्मीद है। Okay, solve this question, correct statement पता करना है। सारांश का कहना है C option, Aditi Singh fourth option, okay, Mansi Singh C option, very good, Mansi C option, Aditi fourth option, Saransh C option, Govind Singh C option, Preeti Patel C option, Mansi Gupta C, Sheetal Bhosle yes, okay, Anushrey Singh C option, very good. C option ज्यादातर स्टूडेंट्स यहाँ पे जो हैं वो सभी बोल रहे हैं सी ऑप्शंस, तो सी ऑप्शन को देखते हैं कि सही हो या गलत हो। करेक्ट स्टेटमेंट खोजना था, चलिए चलते हैं। ऑल बर्ड्स कैन फ्लाई, तो हमें तो बहुत सारे फ्लाइटलेस बर्ड्स का एग्जाम्पल पता है, है ना, तो फ्लाइटलेस बर्ड भी होते हैं, यानी कि बहुत सारे ऐसे बर्ड होते हैं जो फ्लाई नहीं करते हैं, तो यानी ये स्टेटमेंट तो गलत हो गया। ऑल स्नेक्स आर पॉइजनस, हम ये जानते हैं कि सारे स्नेक्स पॉइजनस नहीं होते हैं, बहुत सारे ऐसे स्नेक्स होते हैं जो कि नॉन पॉइजनस होते हैं, तो ये भी ऑप्शन गलत हो गया। All mammals are viviparous, all mammals are viviparous, आपको याद हो तो बहुत सारे ऐसे मैमल्स भी होते हैं जो ओविपेरस होते हैं, एग्जाम्पल भी आपको पता होगा, एनसीईआरटी में डिस्कस्ड भी है, तो आई होप कि आपको ये बात याद होगा, है ना। वेरी गुड प्रेरणा। ऑर्निथोरिंकस है ना, ये एक ऐसा मैमल है जो कैसा होता है, ओविपेरस होता है, तो बिल्कुल सही। और एनसीईआरटी के अंदर आपको सब कुछ ये दिया हुआ भी है। ओके सर जी, ट्वेल्थ की एनसीईआरटी रिसोर्स बुक भी कर सकते हैं क्या? एनसीईआरटी देखो, आपकी एनसीईआरटी ही आपको करना है और उसके साथ आपको क्लास नोट्स पढ़ने हैं, बस इतना ही करना है और उसके अलावा आपको सारा चीज ध्यान रहेगा। प्लैटिपस, वेरी गुड मानसी, बिल्कुल करेक्ट। प्लैटिपस एक ऐसा मैमल है जिसके अंदर क्या होता है कि ओविपेरस कंडीशन आती है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, सभी के एग्जाम्पल बिल्कुल सही आ रहे हैं। डक बिल्ड प्लैटिपस भी एग्जाम्पल है, इकाइडना भी है। ओके, एक्सेप्शन था सर, याद आया, बिल्कुल अदिति। तो ये एक्सेप्शंस पे क्वेश्चन आते हैं। ये एक और प्रोफाइल ऑफ क्वेश्चन मैंने आपके लिए एक्सपोज किया है कि animal kingdom में कैसा क्वेश्चन आ सकता है। तो ये तीनों ही ऑप्शंस के अंदर तो कंडीशन ऑल सेटिस्फाइड नहीं हो रहा है, ऑल का मतलब हंड्रेड परसेंट तो नहीं हो रहा है सेटिस्फाइड। तो बचा हमारे पास थर्ड ऑप्शन, और थर्ड ऑप्शन बिल्कुल सही है क्योंकि जितने भी एम्फीबियंस हैं, एम्फीबियंस कहीं रहे हैं हम उसको इसीलिए क्योंकि उसका लाइफ स्पैन जो है वो वाटर में भी है और लैंड में भी है। तो जितने भी एम्फीबियंस होते हैं वो अपना एग वाटर में ही ले करते हैं। ये बहुत ही करेक्ट स्टेटमेंट है और इसको ध्यान जरूर रखना आप सभी। चलिए very good, moving to the next question. Next question solve करते हैं। Syrinx, furcula and pygostyle are absent in. Syrinx, furcula and pygostyles are absent in.
चलो एक और क्वेश्चन आ गया है। Syrinx, furcula and pygostyles are absent in. Rahul का कहना है C option, Preeti is saying C option, Saransh is saying A option, Sohail is saying C option, Shravan C option, Nazreen C option, Govind is saying C option, Anushra D option, Soni Goswami D option, okay C option, Aditi Singh A option. चलिए सी ऑप्शन ज्यादातर जो है वो सी कह रहे हैं और कुछ बच्चे यहाँ पर ए ऑप्शन भी कह रहे थे और कुछ डी भी कह रहे थे। नाउ लेट्स सी दैट कि सही हो या गलत हो। देखो ध्यान से, सायरिंग्स आप सभी को पता है कि सायरिंग्स क्या होता है, ये वॉइस बॉक्स होता है जहां पर से क्या होता है, जो, जो सिंगिंग बर्ड्स होते हैं, जो बर्ड्स गाना अच्छा गाते हैं ना, जिनका वॉइस काफी मेलोडियस होता है, उनके अंदर ये सायरिंग्स मौजूद होता है। फर्क्यूला की बात करें, विशबोन है, ओके, एंड पाइगोस्टाइल जो टेल पार्ट्स के पास मौजूद होता है, तो ये किसमें एब्सेंट होते हैं, जो फ्लाइटलेस बर्ड होते हैं, जो उड़ नहीं सकते हैं, है ना, उन बर्ड्स के अंदर, उन बर्ड्स के अंदर ये तीनों स्ट्रक्चर नहीं मिलेंगे आपको। तो फ्लाइटलेस बर्ड्स के अंदर आपको ये तीनों स्ट्रक्चर नहीं मिलता है। सायरिंग्स के बारे में एनसीईआरटी में भी डिस्कस्ड है, है ना, तो अगर आप इस चैप्टर ये पॉइंट अगर भूल रहे हो तो आप जरूर एनसीईआरटी में पढ़ लेना, वहां पर आपको पॉइंट्स मिल जाएंगे। तो जो एव्स वाला टॉपिक है उसको पढ़ लेंगे, वहां पे आपको ध्यान रखना है। मानसी बिल्कुल सायरिंग्स जो होता है वो बर्ड में होता है, पर फ्लाइंग बर्ड्स में होता है, फ्लाइटलेस बर्ड्स में नहीं, यानी जो उड़ नहीं सकते उन बर्ड्स में नहीं होता है। ओके, तो ये बात ध्यान रखेंगे, तो ये पॉइंट आपको क्लियर रखना है। चलिए moving to the next question, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which animal recently extinct from India? हाल फिलहाल में कौन सा एनिमल, ये भी एक जनरल नॉलेज क्वेश्चन है, पता होना चाहिए आप सभी को। Which animal recently extinct from India, अब ये क्वेश्चन animal kingdom में भी आ सकता है, ये क्वेश्चन आपका बायोडाइवर्सिटी में भी आ सकता है। ओके, तो ये ध्यान रखना। चलिए गौरव का आंसर आ चुका है C option, Preeti Singh C option, Saransh C option, Anushra C option, very good, Nazreen C option. बिल्कुल आप सभी को याद आ गया होगा कि जो एशियाटिक चीता होता है, यानी इंडियन चीता का ही दूसरा नाम है एशियाटिक चीता, तो जो एशियाटिक चीता है वो लगभग लगभग क्या ये एक्सटिंक्ट हो ही गया है। क्यों? क्योंकि ये बहुत ज्यादा हंटिंग और हैबिटेट लॉस की वजह से ये जो एशियाटिक चीता है यानी इंडियन चीता है ये रिसेंटली एक्सटिंक्ट हो गए। एक्सटिंक्ट हो गए यानी कि इनका स्पीसीज गायब हो चुका है। तो ये एक बहुत ही कंसर्न की बात है। जब आप ट्वेल्थ में बायोडाइवर्सिटी पढ़ते हो तो आपको पता चल जाता है, फूड चेन फूड वेब जब आप पढ़ते हो तो आपको पता चल जाता है अगर कोई भी स्पीसीज लॉस हो रहा है तो वो कितना बड़ा इंपैक्ट कर सकता है। इसलिए एक्सटिंक्शन ऑफ स्पीसीज कहीं ना कहीं पूरे जो लाइफ है, यानी कि जो अर्थ पे लाइफ प्रिवेल कर रहा है उन पे इंपैक्ट कॉज कर सकता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान जरूर रखेंगे और ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आने के चांसेस होते हैं। तो इन क्वेश्चंस को ये मत कहा करो कि सर एनसीईआरटी से बाहर तो आता ही है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस जब आ जाते हैं तो बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर एनसीईआरटी से तो बाहर आता ही है।
ये जो क्वेश्चन है ये आ सकते हैं, ये एनसीईआरटी से बाहर की बात नहीं है, ये जनरल नॉलेज है, इसके लिए आपको किसी किताब को पढ़ने की जरूरत नहीं है, ये तो आपको जनरल नॉलेज पता होना चाहिए। तो ऐसे एक दो क्वेश्चन अगर आपके आते हैं तो आपको इसके लिए घबराना नहीं है कि एनसीईआरटी से बाहर आए, ये तो जनरल नॉलेज के क्वेश्चन है जो आपको आने ही चाहिए। Are you getting my point? Okay. और बायोमोलिक्यूल्स पे, हाँ बिल्कुल सारांश, बायोमोलिक्यूल्स पे बहुत दिनों से चल रहा है, बायोमोलिक्यूल्स वाले टॉपिक को भी करेंगे, बहुत जल्द करेंगे बायोमोलिक्यूल्स के चैप्टर पर भी। ओके चलिए सर जी, इकोसिस्टम में भी तो हाँ बिल्कुल नाजरीन, इसलिए मैंने आपको कहा कि वो आप इकोलॉजी वाले यूनिट से भी कर सकते हैं, और अब हम लोग एक एक करके सारे जो टॉपिक्स हैं उन पे करेंगे। हाँ बिल्कुल, बायोडाइवर्सिटी से भी आ सकता है ये क्वेश्चन, वेरी गुड बिल्कुल। Next question, which characters are found only in mammals? इनमें से कौन सा कैरेक्टर सिर्फ मैमल्स में मिलेगा? Which characters are found only in mammals? कौन सा कैरेक्टर मैमल्स में मिलेगा? ओके, अदिति का आंसर आ चुका है A, D option, very good. Let's see सारे बच्चे क्या कर रहे हैं आंसर। कौन सा कैरेक्टर सिर्फ मैमल्स में मिलेगा? Saransh D option, okay. Gaurav Singh C option, Anushrey Singh fourth option, Govind Singh D option, Sheetal D option. चलिए सभी डी ऑप्शन कह रहे हो है ना। Okay, Prerna D option, Gaurav C option, Mansi Singh D option, Narangi D option, Preeti, Dinesh, Soni C option. Okay, Narangi ने डी ऑप्शन कहा था, मानसी ने भी डी ऑप्शन कहा था, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो डी ऑप्शन जिन बच्चों ने कहा है वो सही है, क्योंकि मैमल्स के अंदर आ, पिन्ना का होना, तीत का होना, पिन्ना तो ठीक है, तीत का होना, तीत तो और भी ग्रुप्स में मिल जाएंगे आपको। हेयर एंड ओविपेरस कंडीशन आपको बताया था कि मैमल्स के अंदर बहुत सारे ऐसे मैमल्स भी हैं जिनके अंदर ओविपेरस कंडीशन, ये विविपेरस कंडीशन होती है। मैमरी ग्लैंड एंड तीत, तीत बहुतों के अंदर हो सकता है, पर हेयर और mammary glands this is found in mammals. तो ये कहाँ मिलता है? ये मैमल्स में मिलता है। तो hair and mammary gland was correct, यानी डी ऑप्शन करेक्ट था। Next question, which of the following group of vertebrates have dicondylous skull? आपको बताना है कौन से ग्रुप ऑफ वर्टिब्रेट्स में डाइकॉन्डाइलस स्कल है। यस, डाइकॉन्डाइलस स्कल बताना है आपको। तो टेल मी आंसर इसका क्या होगा। बहुत सिंपल क्वेश्चन, बहुत ही इजीली सॉल्व कर लोगे। Which of the following group of vertebrates, which of the following group of vertebrates have dicondylous skull? Okay, सारांश का आंसर है ए ऑप्शन। चलिए डाइकॉन्डाइलस स्कल बताना था। Preeti Singh B option, Aditi Singh A option, Akash Goyal please explain. ठीक है, इस क्वेश्चन के बाद उसको एक्सप्लेन कर देते हैं Akash. Prerna C option, Prerna is saying C option. Okay, Rahul is saying, okay, Rahul is waving to someone else. Okay, Gaurav is saying C option. चलिए बिल्कुल बिल्कुल ए ऑप्शन, ए ऑप्शन। और देखो इस क्वेश्चन में क्या था, डाइकॉन्डाइलिक स्कल।
आप जब स्कल पढ़ते हो तो आप ह्यूमंस के स्कल में आपने पढ़ा था कि ह्यूमन के स्कल में क्या होता है कि उनके स्कल में डाइकॉन्डाइलिक कंडीशन होता है, जिसकी वजह से दो बोन से एट्रिकुलेशन हो रहा होता है, है ना। तो डाइकॉन्डाइलिक स्कल जब दो बोन, बोन से एट्रिकुलेशन होता है तो उसको कहते हैं डाइकॉन्डाइलिक स्कल। तो मैमल्स के अंदर तो है, क्योंकि हम ह्यूमन भी डाइकॉन्डाइलिक होते हैं, है ना, तो मैमल्स के अंदर तो है और एम्फीबियंस में भी होता है, यानी कि एम्फीबियन और मैमल्स के अंदर डाइकॉन्डाइलिक कंडीशन होता है, इसलिए फर्स्ट ऑप्शन जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। First option is correct amphibia के अंदर और मैमल्स के अंदर होता है डाइकॉन्डाइलिक कंडीशन। ओके, इसके अलावा तो आपके ऑप्शंस आएंगे नहीं, तो amphibia and mammals will be the correct answer for this question. चलिए next question, microlecithal eggs are found in. Microlecithal eggs कहां मिलेगा? बिल्कुल अदिति करेक्ट, एव्स का मोनोकॉन्डाइलिक स्कल होता है। सारांश बिल्कुल एटलस से एट्रिकुलेट करता है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। That is the point. इसी तरीके से चीजें जो हैं वो आपको ध्यान रखना है, है। चलिए सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। Microlecithal eggs are found in, Preeti is saying D option, Preeti is saying D option, let's see, Gaurav is saying C option. Microlecithal eggs बताना है आपको, microlecithal eggs. Shravan is saying A option, Soni is saying second option, Preeti is saying mammals. Okay, Parth Kumar D option. चलिए बहुत बढ़िया, तो डी ऑप्शन। देखो बिल्कुल माइक्रोलेसिथल एग का मतलब क्या हुआ कि जो योक कंटेंट है वो बहुत कम होना चाहिए, आप कह सकते हो कि नेग्लिजिबल होना चाहिए, ना के बराबर होना चाहिए। अब अगर ऐसा कंडीशन है कि योक कम है तो योक कम होगा तो जो जाइगोट डेवलप करेगा उसको नरिशमेंट कैसे मिलेगा? तो उसको नरिशमेंट मिलने के लिए उसको किसी एक स्ट्रक्चर की जरूरत पड़ेगी जिसके हेल्प से वो नरिशमेंट ले सके। तो जो यूथेरियंस होते हैं, जिनको हम कहते हैं प्लासेंटल मैमल्स, उनके अंदर क्या होता है, प्लासेंटा होता है। इसलिए हम ह्यूमंस भी क्या होते हैं, प्लासेंटल मैमल्स होते हैं। तो हमारे अंदर जो प्लासेंटा का फॉर्मेशन होता है, जिससे क्या होता है, जाइगोट जब एम्ब्रियो में डेवलप कर रहा है, फीटस बन रहा है, तो वहां पे प्लासेंटा के हेल्प से फूड वहां पे उसको सप्लाई हो रहा होता है, है ना, क्योंकि वहां पे जो एग होता है वो माइक्रोलेसिथल है। तो आपको ध्यान रखना माइक्रोलेसिथल एग्स कहां पे मिलेंगे, आपको मिलते हैं वो प्लासेंटल मैमल्स में, दैट इज यूथेरिया के अंदर। तो ध्यान से इस क्वेश्चन को कर सकते हैं हम, Eutheria will be the correct answer, क्योंकि यूथेरिया के अंदर जो योक सैक होता है, यानी प्लासेंटल मैमल्स में योक सैक कम होता है, और वहां पर अगर आपके दिमाग में क्वेश्चन आ जाए सर योक सैक कम होगा तो डेवलपिंग जाइगोट को नरिशमेंट कैसे मिलेगा, तो वहां पर क्या होता है, प्लासेंटा होता है। तो ये बात आपको ध्यान रखना है। क्या बात है, बहुत बढ़िया सारांश। बिल्कुल आईजीजी एक मात्र ऐसा एंटीबॉडी है जो प्लासेंटा से पास हो सकता है, तो ये बात बिल्कुल करेक्ट है। ये आपको एक और चैप्टर के लिए रिवीजन करा देता है, जब आप ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज को पढ़ते हो तो वहां पर आप आईजीजी के बारे में पढ़ते हो और वो आपका रिवाइज हो गया। ओके वेरी गुड, बहुत बढ़िया।
चलिए वेरी गुड, बहुत सही। तो इसके अंदर जो आंसर जाएगा that will be the Eutheria. Eutheria को हम प्लासेंटल मैमल्स भी कहते हैं। तो कॉन्सेप्ट्स बहुत ही अच्छे बनते जाएंगे आप सभी के अगर आप आराम से ऐसे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करते रहो। What is common in bat, whale and rat? Bat, whale और रैट में क्या कॉमन होता है? ओके, सारांश का कहना है बस प्लासेंटा के बारे में यही आता है। ऐसा कोई बात नहीं सारांश, तो प्लासेंटा के बारे में यही आता है तो काफी है। इसके अलावा भी बहुत कुछ है जो आप चीजों को वहां पर जब आप पढ़ते हो ह्यूमन रिप्रोडक्शन तो बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, आप उसके बारे में बहुत कुछ जानते हो। तो जब आप टॉपिक को पढ़ो तो वहां पे उनके बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स आपको मिलेंगे। ओके चलिए इसका आंसर करते हैं बी ऑप्शन। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, क्या बात है। हाँ बिल्कुल आईजीजी इम्यूनिटी में स्टडी करते हैं क्योंकि वो एक एंटीबॉडी है। ओके चलिए क्या बात है सभी का। हाँ ट्वेल्थ में पढ़ूंगा बिल्कुल सारांश, ट्वेल्थ में बिल्कुल आप पढ़ेंगे प्लासेंटा के बारे में और वहां से आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। बी ऑप्शन, बी ऑप्शन, क्या बात है, बहुत बढ़िया। बैट, वेल एंड रैट देखते ही पता चल गया मैमल्स है, और मैमल्स के अंदर क्या होता है, मस्कुलर डायफ्रैग्म होता है। डायफ्रैग्म सिर्फ और सिर्फ मैमल्स में ही मिलता है, ये बात ध्यान रखना, कोई एक्सेप्शन नहीं है। ये डायफ्रैग्म कहाँ मिलता है, सिर्फ और सिर्फ मैमल्स के अंदर मिलता है। और डायफ्रैग्म आप सबको पता है कि ब्रीदिंग चैप्टर में कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा था, क्योंकि डायफ्रैग्म अगर टूटा तो पर्सन की इंस्टेंट डेथ होगी, स्पॉट डेथ हो जाएगा। इसलिए अगर किसी को हिकअप्स आता है, हिचकी आती है, तो बहुत बार ऐसा होता है कि हम उसको नॉन सीरियसली ले लेते हैं। हमें ऐसा लगता है कि उसको हिचकी आ रही है, हिकअप्स आ रहा है, तो बस पानी वानी पिला दो ठीक हो जाएगा। अगर ठीक हो गया बहुत अच्छी बात है, अगर लगातार हिकअप्स हो रहा है तो हिकअप्स क्यों आते हैं, डायफ्रैग्म के इम्प्रॉपर मूवमेंट की वजह से आता है। तो अगर डायफ्रैग्म पे प्रेशर लगा और डायफ्रैग्म ब्रेक कर गया तो पर्सन की डेथ हो जाएगी। बहुत बार आपने रोड एक्सीडेंट्स में सुना होगा कि रोड एक्सीडेंट में होता क्या है कि पर्सन की कोई एक्सटर्नल इंजरी नहीं है, बॉडी के बाहर कोई चोट नहीं लगा है, पर पर्सन की डेथ हो गई है, उसके बॉडी में ब्लड क्लॉट भी नहीं हुआ था, फिर भी उसकी डेथ हो गई है। तो कारण क्या होता है, उसकी डायफ्रैग्म ब्रेक कर जाती है और डायफ्रैग्म में अगर पंक्चर हो गया तो उस वजह से पर्सन की डेथ हो सकती है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि डायफ्रैग्म बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है ब्रीदिंग के अंदर। ओके हाँ बिल्कुल, यस प्रेरणा करेक्ट। मैं आप, आप लोगों को बताया भी था कि ये मैमेलियन कैरेक्टर है स्पेशल, क्योंकि ये मैमल्स के अंदर मिलता भी है, तो बिल्कुल ये सही है। मस्कुलर डायफ्रैग्म मिलता है बेट, बैट एंड ये सॉरी बैट, वेल और रैट के अंदर, तो ये आपका करेक्ट आंसर होगा। ओके चलिए moving to the next question. Next question, yes match the column आ चुका है, है ना। सारांश ने कहा था ना मैच द कॉलम से भी क्वेश्चन आते हैं, देखो आ गया आपके लिए वो क्वेश्चन। तो मैं मैंने आपको बताया कि मैं वैसे क्वेश्चन ही लेकर के आ रहा हूं जो नॉर्मल ट्रेंड में है, यानी कि जिनसे जि, जिस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। तो आपने अगर ये 20 क्वेश्चन प्रैक्टिस करे तो आपको फायदा क्या होने वाला है, आपको वो माइंडसेट समझ में आ जाता है एग्जामिनर का कि एग्जामिनर कैसे माइंडसेट से क्वेश्चन पूछेगा, तो आपको फैमिलियर लगने लगता है। आपका NEET का पेपर कैसा लगेगा, फैमिलियर लगेगा, लगेगा कि जाना पहचाना सा पेपर है, कोई बहुत टफ पेपर नहीं आता है। ओके चलिए सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। C option, C option, C option.
Very good, C option, बहुत बढ़िया। Yes Nazreen correct, okay C option, सभी सी ऑप्शन कह रहे हो। Let's check this, select the alternative which gives a correct matching. यहाँ पे क्या खोजना था? करेक्ट मैचिंग खोजना, खोजना था। ओके, सी पेन की बात अगर मैं कहूं तो सी पेन क्या होता है? पेनाटुला होता है, तो ये तो गलत हो गया, यहाँ पे तो इसकी मैचिंग नहीं हुई तो ये गलत हो गया। सी एनिमोन की बात करें तो सी एनिमोन का भी जो मैचिंग है वो गलत यहाँ पर दे रखा है, मिंड्रीना उसको नहीं कहते हैं। सी फैन गॉर्गोनिया बिल्कुल सही है। और जो पोर्चुगीज मैन ऑफ वॉर होता है इसको हम कहते हैं फाइसेलिया, तो यहाँ पर ये भी मैचिंग सही नहीं था, सिर्फ मैचिंग थर्ड की सही थी, सी फैन और sea fan is the correct answer. Very good Mansi, बिल्कुल पेनाटुला जो है वो सी पेन के लिए। ओके, सी एनिमोन के लिए क्या करेंगे जल्दी बता दो। सी एनिमोन का एडामेशिया, वेरी गुड मानसी, बहुत बढ़िया। और Portuguese man of war Physalia, बहुत बढ़िया सारांश। तो ये हमने रिवाइज भी किया। देखो ऐसे क्वेश्चंस अगर जब भी आप प्रैक्टिस करो ना तो सिर्फ किसी एक करेक्ट आंसर पे मत जाओ, आप ये भी देखो कि जो रॉन्ग स्टेटमेंट्स हैं जो हमने नहीं सिलेक्ट किया उसके लिए करेक्ट क्या हो सकता है, तो हमें क्या हो जाता है, चीजें रिवाइज हो जाती है। बहुत बढ़िया Mansi, Meandrina is brain coral, मतलब ये वाला जो पार्ट है वो बिल्कुल बहुत सही Prerna, correct, Meandrina is brain coral. तो बिल्कुल ये चीजें आपको ध्यान देनी होगी। ओके, अब कल तो आपको पता है मेंटी है आपका, तो मेंटी के लिए भी अब प्रिपरेशन आई होप आपने कर रखा होगा, और कल के मेंटी में बिल्कुल जोर शोर से लग जाना है, कल का मेंटी बिल्कुल खतरनाक करना है। NEET 2020 का क्वेश्चन आ गया, यानी आपसे बिल्कुल ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, NEET 2020 का क्वेश्चन है। देखो कैसा क्वेश्चन आता है आपके NEET में, है ना। जो आपको डर है इस चैप्टर का वो बिल्कुल खत्म हो जाएगा। बहुत बढ़िया सारांश, बिल्कुल एक्सप्लेनेशन से ही भर लेना है अपने पीवाईक्यू। जब भी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो उसके अंदर एक्सप्लेनेशन जरूर रखना है ताकि आपकी क्लैरिटी उसमें बेटर हो सके। Which of the following statements are true for phylum Chordata? Phylum Chordata के लिए ट्रू स्टेटमेंट खोजना है आपको। ओके ओके नाजरीन, तीन चैप्टर है, मॉर्फोलॉजी, एनाटॉमी और आपका ये animal kingdom, तो ये तीन चैप्टर से क्वेश्चन आएंगे मेंटी के अंदर। चलो सॉल्व करते हैं। हाँ बिल्कुल सारांश, आप लास्ट मेंटी में टॉप भी आए थे, आई होप सो, है ना। तो आपने लास्ट मेंटी टॉप किया था, तो इस बार टॉप फाइव में नहीं, बिल्कुल टॉप में आने की कोशिश करना, कर सकते हैं, बिल्कुल बहुत अच्छा कर रहे हैं अभी तक तो आप लोग बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हो। चलो सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। ये कह रहा है कि आपको क्या खोजना है, Which of the following statements are true for phylum Chordata? Phylum Chordata के लिए ट्रू स्टेटमेंट खोजना है, तो फाइलम कॉर्डेटा के लिए ट्रू स्टेटमेंट है ना, 2020 का क्वेश्चन है। तो देखो पहला ऑप्शन क्या कहता है, in Urochordata notochord extends from head to tail and it is present throughout their life. मैंने जो पहला क्वेश्चन आज करवाया था उसी में आपको यूरोकॉर्डेट्स के बारे में बताया था कि यूरोकॉर्डेट जो जिसको आप ट्यूनिकेट्स भी कहते हो, इनके अंदर क्या होता है, टेल में नोटोकॉर्ड मौजूद होता है, वो भी इनके लार्वल स्टेज में। तो यहां पर जो ऑप्शन है वो कह रहा है थ्रू आउट द लाइफ, तो ये तो गलत स्टेटमेंट हो गया ना, और आपको खोजना क्या है, ट्रू स्टेटमेंट।
चलिए दूसरा स्टेटमेंट कहता है in Vertebrata notochord is present during the embryonic period only. Okay, ये क्या कह रहा है कि जो वर्टिब्रेटा होता है उसके अंदर नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होता है ड्यूरिंग द ये वर्टि नोटोकॉर्ड जो होता है वो प्रेजेंट होता है ड्यूरिंग द एम्ब्रियोनिक पीरियड। बिल्कुल, क्योंकि हमारे अंदर जो नोटोकॉर्ड होता है वही तो आगे डेवलप होकर वर्टिब्रल कॉलम बनाता है, है ना। तो यहाँ पर जो स्टेटमेंट है वो बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है। Central nervous system is dorsal and hollow. हमारे अंदर जो यानी कॉर्डेट्स के अंदर क्या होता है, डोर्सल होता है और इसके अलावा हॉलो होता है सेंट्रल नर्वस सिस्टम। तो ये भी स्टेटमेंट सही है। डी ऑप्शन कहता है Chordata is divided into three subphyla, Hemichordata, Tunicata and Cephalochordata. ये गलत है, क्यों? क्योंकि कॉर्डेटा की जो डिवीजन है वो किसमें होती है, जल्दी से बता दो। हाँ जल्दी से पहले मुझे ये बता दो क्या होगा इसके अंदर। व्हाट आर द थ्री, ये कोडेटा डिवाइड किसमें होता है, व्हाट आर, जल्दी से बता दो। हाँ तो इसके अंदर जो स्टेटमेंट है वो कौन सा सही होगा, बी और सी सही होगा, बी और सी सही होगा, यानी कि C option is the correct answer. C यहां पर करेक्ट जाएगा, है ना। 2020 में क्वेश्चन आया था। अब आप बताओ क्या ये क्वेश्चन आपको ऐसा लगता है कि एनसीईआरटी से बाहर है? तो अगर मैंने, अगर हमने एनसीईआरटी को ही ढंग से पढ़ा तो हमारा क्वेश्चन बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा? और स्पेशलाइजेशन जब करना हो तो वो आप तो तब करोगे ना जब आप मेडिकल कॉलेज में चले जाओगे। अभी तो आपको फिजिक्स भी पढ़ना है, केमिस्ट्री भी पढ़ना है और बायो पढ़ना है, तो आपको बुक का चॉइस जो है ना वो करना पड़ेगा, यानी कि आपको समझना पड़ेगा कौन से बुक से आप स्टडी कर सकते हैं, तो ये ध्यान रखना है। चलिए वेरी गुड, तो यस बहुत बढ़िया प्रेरणा, वर्टिब्रेटा होता है, urochordates and cephalo, very good, बहुत करेक्ट। यस अदिति बिल्कुल सही, वर्टिब्रेटा, यूरोकॉर्डेटा एंड सिफेलोकॉर्डेटा। तो ये जो स्टेटमेंट था वो भी क्या था, गलत था। तो हमने क्यों गलत किया वो भी पता कर लिया। तो आपको इस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं। This is the approach how you can solve the question, है ना। तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप इस तरीके से चीजों को प्लान करें एंड अकॉर्डिंगली आप चीजों को सॉल्व करें। अगर अप्रोच सही बना लिया आपने, selection of question, selection of topics अगर आपने सही कर लिया तो आपके सिर्फ सिलेक्शन के चांसेस नहीं बढ़ेंगे, आपके रैंक भी अच्छे हो जाएंगे, यानी आप एक रैंकर बन जाओगे, आप अपने ड्रीम कॉलेज तक पहुंच जाओगे। तो दैट इज द इंपॉर्टेंस कि आपको स्ट्रेटजी, जिसको कहते हैं ना स्मार्ट स्टडी, अब उसका टाइम आ गया। हार्डवर्क तो आपने बहुत कर लिया, दो साल आप हार्डवर्क करते हो और ये जो लास्ट के चार पांच महीने होते हैं यही होते हैं स्मार्ट स्टडी, यानी हार्डवर्क से आप क्वालिफाई होते हो और स्मार्ट स्टडी से आपका रैंक प्रोड्यूस होता है। तो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, तो ये आपको ध्यान रखना है। ओके, तो इन बातों को जरूर ध्यान रखेंगे। चलिए वेरी गुड। नाजरीन, animal kingdom को भी चेंज नहीं करेंगे क्योंकि आपका animal kingdom में होगा, मिक्स करने का एक अलग ही मजा होता है। आपको मिक्स करके जब टॉपिक्स मिलते हैं तो क्वेश्चन सॉल्व करने का एक अलग ही मजा आता है, वरना एक ही टॉपिक के क्वेश्चन होता है तो बहुत ईजी हो जाता है। मिक्स होता है, कॉम्पिटिशन अच्छा लगता है और एक्चुअल में तो आपको तैयार भी होना है जहां पे आपको मिक्स्ड क्वेश्चन की ही प्रैक्टिस करनी है। ओके, तो ये सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। कल की मेंटी है, रात आठ बजे सभी आ जाएंगे। और आप सबके लिए एक और इंफॉर्मेशन शेयर कर दूं, बहुत ही बढ़िया इंफॉर्मेशन है कि आप अगर eCareerPoint यानी कि करियर पॉइंट के साथ जुड़ना चाहते हो ऑफलाइन, है ना, तो कोटा के अंदर हमारी जो कैंपस है गुरुकुल कैंपस, इसमें आप ज्वाइन कर सकते हैं ऑफलाइन क्लासेस के लिए। और यहाँ ज्वाइन करने का फायदा ये है कि ये 100% कोविड सेफ हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे आपको जो एनवायरनमेंट मिल रहा है, एक 22 एकड़ का पूरा कैंपस मिलता है जिसके अंदर ही आपके सारे एकेडमिक एमेनिटीज मौजूद हैं। आपको वहां पे जो आपके स्पोर्ट्स हैं उन वो भी मिल जाते हैं, यानी आपको कैंपस से बाहर जाने की कोई जरूरत नहीं है। यहाँ आपको स्कूलिंग भी मिल जाती है, आपको कोचिंग क्लासेस भी मिलती है और सिक्स से लेके ट्वेल्थ तक की क्लासेस, इवन जो सिर्फ और सिर्फ अपनी प्रिपरेशन करना चाहते हैं नीट और जेई की, उनके लिए भी ये ऑफलाइन क्लासेस है जहां पे आप एडमिशन लेके ऑफलाइन तरीके से चीजें पढ़ सकते हैं। और इसमें आपको किसी भी तरीके की कोई भी सिक्योरिटी को लेकर के या हाइजीन को लेकर के कोई भी चीजें सोचने की जरूरत नहीं पड़ती है। आपको यहाँ पे स्पोर्ट्स के लिए क्रिकेट की, की भी फील्ड मिल जाती है, फुटबॉल भी मिल जाता है, इसके अलावा स्विमिंग पूल्स वगैरह भी हैं, यानी कि जो भी एमिनिटीज आपको चाहिए होता है विद इन द कैंपस आपको मिलता है। तो बिल्कुल बहुत ही अच्छे से केयर प्लस स्टडी सब कुछ हो रहा है, तो आपको ऑफलाइन क्लासेस में जुड़ने का मौका मिल रहा है, तो आप यहाँ भी अवेल कर सकते हैं। अब इन सारे कोर्सेज को अगर आप परचेज करते हो और इन पर इनको परचेज करने के लिए आपके लिए एक बहुत ही अच्छी एग्जाम भी लॉन्च की गई है, जो कि है CP SAT exam, scholarship scholarship admission test. तो आप उसको जरूर दें, है ना, वो एग्जाम आपको देना, देना चाहिए क्योंकि आपको एक ऑल इंडिया रैंकिंग का एक मौका मिलता है और ये आपको जस्ट ट्वेंटी फाइव रुपीज के रजिस्ट्रेशन से मिल रहा है। कहाँ रजिस्टर करना है उसके लिए आपको करियर पॉइंट लर्निंग ऐप पे जाना होगा एंड वहां पर जाकर के आप सीपी सैट में रजिस्टर हो सकते हैं। So till then thank you everyone, है ना, good night to all of you. कल के लिए बिल्कुल तैयार हो जाना है क्योंकि कल है मेंटी और कल के मेंटी में तीन चैप्टर्स हैं एंड आई होप कि आप सब अपना रैंक जो है वो बिल्कुल अच्छे से कर सके। ओके ओके, तो इसको आप बहुत ही शानदार तरीके से सॉल्व करेंगे और अच्छे से सॉल्व करेंगे। यस, चलिए अदिति सर, आप ब्रीदिंग करा चुके हैं क्या? नहीं दीदी, हमने ब्रीदिंग एंड एक्सचेंज को करा था, लेकिन एक बार फिर से करेंगे क्योंकि ह्यूमन फिजियो पे भी हमें एक मेंटी करना है, तो हम लोग फिर से उसको करेंगे। चलिए till then good night to all of you. Okay, तो मिलते हैं आप सभी से कल रात आठ बजे, और कल रात आठ बजे आप सभी मिल रहे हैं विथ फुल प्रिपरेशन, है ना, हाफ हार्टेड प्रिपरेशन के साथ नहीं आना, फुल प्रिपरेशन के साथ आना क्योंकि कांटे की टक्कर करना है। और कल मैं टाइमिंग का जो इशू है वो आपका टाइमिंग रखूंगा, यानी कि अराउंड आपको थर्टी सेकंड्स का टाइम दूंगा पर क्वेश्चन, तो इस बात का भी ध्यान रखेंगे। चलिए थैंक यू एवरीवन।